BCA course करने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? ट्वेल्थ में बिना मैथ्स के बीसीए कर सकते हैं, यानी जिन स्टूडेंट्स के पास ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है क्या वो बीसीए कर सकते हैं? क्या आर्ट्स से ट्वेल्थ पास करने वाले स्टूडेंट्स बीसीए कर सकते हैं? ये पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। इससे पहले हम बीसीए के बारे में जान लेते हैं। तो बीसीए का फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन या बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। इसकी ड्यूरेशन तीन साल की होती है। ये तीन साल का एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स है। ट्वेल्थ के बाद जिन स्टूडेंट्स को इंटरनेट के दुनिया में एक अच्छा करियर बनाना है तो बीसीए बहुत ही अच्छा ऑप्शन माना जाता है। बीसीए में आप डेटाबेस, प्रोग्रामिंग, नेटवर्किंग और वेब डेवलपमेंट जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं और जो स्टूडेंट्स बीसीए करते हैं उनको आईटी कंपनी में ईजिली जॉब मिल जाती है। और अगर बीसीए के बाद वो फर्दर स्टडी करना चाहते हैं तो एमसीए या एमबीए अच्छा माना जाता है। तो अब बात करते हैं कि बीसीए के लिए एलिजिबिलिटी क्या है। तो सबसे पहले तो प्लस टू कंप्लीट होना चाहिए स्टूडेंट का, यानी कि ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए विथ एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स, यानी कि कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब दो कंडीशन है। पहली कंडीशन तो ये है कि स्टूडेंट के पास मैथ्स और इंग्लिश कंपलसरी हो, यानी कि स्टूडेंट्स के मेन सब्जेक्ट में मैथ्स और इंग्लिश होने ही होने चाहिए। यानी कि इस हिसाब से पीसीएम और कॉमर्स विथ मैथ्स वाले स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल माने जाते हैं। तो फिर उन स्टूडेंट्स का क्या जो आर्ट्स से हैं या फिर जिनके पास मैथ्स नहीं है, यानी कि कॉमर्स विदाउट मैथ्स या बायोलॉजी के स्टूडेंट्स, तो क्या आर्ट्स और विदाउट मैथ्स वाले स्टूडेंट्स बीसीए के लिए एलिजिबल नहीं है? तो इसका आंसर है कि बिल्कुल वो एलिजिबल हैं। बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो बीसीए के लिए सिर्फ उन्हीं बच्चों को एलिजिबल मानते हैं जिनके पास मैथ्स और इंग्लिश है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी कॉलेजेस हैं जो बीसीए हर स्ट्रीम के बच्चों को ऑफ़र करते हैं, चाहे वो आप आर्ट्स से हो या कॉमर्स से हो या साइंस से हो, चाहे आपके पास मैथ्स हो या ना हो। सो आई होप ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी। सो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।